नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। Jammu Kashmir को PM Modi के विकास की सौगात, 1500 करोड़ के प्रोजेक्ट की शुरुआत श्रीनगर में कल। डल झील के किनारे PM Modi मनाएंगे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, तैयारियां जबरदस्त। पटना हाईकोर्ट से राहुल गांधी और इंडी गठबंधन के नेताओं को बड़ा झटका। हाईकोर्ट ने बिहार में आरक्षण बढ़ाए जाने के फैसले को किया रद्द, फैसले को बताया संविधान के खिलाफ। नीट के बाद अब नेट पर गरमाई सियासत, मोदी सरकार पर हमलावर विपक्ष, कांग्रेस ने किया ऐलान, 21 जून को सभी राज्यों में होगा विरोध प्रदर्शन। राहुल गांधी ने कहा संसद में उठाएंगे मुद्दा। केजरीवाल की जमानत याचिका पर Rouse Avenue Court में लगातार दूसरे दिन हुई सुनवाई। ईडी ने बढ़ाई केजरीवाल की मुसीबत। ईडी ने कहा हवा में नहीं की जांच, केजरीवाल के खिलाफ पुख्ता सबूत। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ने Kolkata Police को बताया अपने लिए खतरा, कहा मैं Raj Bhavan में तैनात पुलिस के साथ सुरक्षित नहीं। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात मोदी की तीसरी पारी योग दिवस की बड़ी तैयारी की, Jammu Kashmir को पीएम के विकास के तोहफे की। दरअसल तीसरे कार्यकाल का शपथ लेने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jammu Kashmir के दो दिवसीय दौरे पर हैं। आज पीएम ने श्रीनगर में शेर कश्मीर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सेंटर में युवाओं को सशक्त बनाना, Jammu Kashmir को बदलना कार्यक्रम में भाग लिया। कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। 1500 करोड़ के चौरासी प्रोजेक्ट्स की सौगात दी है। पीएम ने युवाओं को सशक्त बनाने और Jammu Kashmir में बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए कई बड़े ऐलान भी किए हैं और कल के 10वें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कार्यक्रम की भी बड़ी तैयारी है। PM Modi कल सुबह साढ़े छह बजे से कॉमन योग प्रोटोकॉल के तहत एसकेआईसीसी के बैकयार्ड में डल झील के किनारे योग आसन करेंगे। इस दौरान करीब 7000 लोग उनके साथ योग करेंगे, जिसकी तैयारियां जबरदस्त है। PM Modi का दो दिवसीय Jammu Kashmir का दौरा, आज इतनी बड़ी बड़ी सौगातें और कल की क्या है तैयारी?
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी मैसेजिंग करने में मास्टर हैं। योग पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है, एक International Yoga Day, ये हिंदुस्तान के ट्रेडिशन, हिंदुस्तान की परंपराओं का एक अंतर्राष्ट्रीयकरण जिसको कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी ने किया। अब उन्होंने जगह भी कौन सा चुना है? कश्मीर से। कश्मीर से आप ये काम कर रहे हैं। पहले जो पहली पहली बार जब हुआ तो आपको याद होगा कि वो इंडिया गेट से उन्होंने किया था। फिर हमने एक बार देखा कि उन्होंने न्यूयॉर्क में जाकर के किया था। इस बार कश्मीर से आप देखिए कि रिलीजियस बाउंड्रीज को भी वो ढाने की कोशिश कर रहे हैं। रही बात तैयारी की, तो पूरी दुनिया में इस सारी चीजों को मनाया जाएगा। हिंदुस्तान का एक योगदान लोगों में और दुनिया भर में एक हेल्थ को लेकर के, योग को लेकर के जो एक अवेयरनेस हुआ है वो तो होगा ही। लेकिन कुछ लोगों से हमारी बातचीत हो रही थी कि अचानक से Jammu Kashmir में सारी चीजें हो भी रही है, आजकल आतंकियों के खिलाफ कार्रवाई भी बहुत ज्यादा और सख्त भी हो रही है और विकास का जो काम भी वो भी चल रहा है। तो बताया गया कि अगले पांच साल तक के लिए क्या-क्या प्लान कहां के लिए क्या बना हुआ है, वो रोड मैप ऑलरेडी तैयार था। कोई इस रिजल्ट का सरकार की सीटें कितनी आएंगी, कौन सा मुद्दा उठेगा, कौन सा मुद्दा दबेगा, ये उनकी चिंता किए बगैर सरकार अपने जो एक तरीका है, इन्होंने ऑलरेडी जो रोड मैप तैयार कर रखा है उस पे वो सतत चल रहे हैं।
अब बात करते हैं पटना हाईकोर्ट से राहुल गांधी को लगे बड़े झटके की। राहुल गांधी लोकसभा चुनाव प्रचार में घूम घूम कर कहते थे कि सत्ता में आने पर हटा देंगे 50% आरक्षण सीमा। देश के एक्सरे कराने की बात करते थे। आरक्षण के मुद्दे पर देश और जाति को बांटने की कोशिश में लगे थे। पर आज हाईकोर्ट ने एक ऐसा फैसला सुनाया है जो राहुल गांधी समेत पूरी विपक्षी पार्टियों के लिए बड़ा झटका है। पटना हाईकोर्ट ने बिहार में सरकारी नौकरी और शैक्षणिक संस्थानों के दाखिले में जाति आधारित आरक्षण को पैंसठ प्रतिशत करने वाला कानून रद्द कर दिया है। बता दें कि बिहार सरकार ने जाति आधारित जनगणना कराई थी और उसके बाद इसी आधार पर ओबीसी, ईबीसी, दलित और आदिवासियों का आरक्षण बढ़ाकर पैंसठ फीसदी किया गया था। हालांकि अब पटना हाईकोर्ट में इसे रद्द कर दिया गया है। हालांकि सम्राट चौधरी कह रहे हैं कि वो हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, लेकिन आज जो फैसला आया है ये किसके लिए झटका माना जाए?
देखिए, ये राहुल गांधी और उन तमाम जातिवादी पार्टियों के लिए झटका है जो संविधान को ताक पे रखकर अपने वोट बैंक अपीजमेंट पॉलिटिक्स के चक्कर में हिंदुओं को जातियों में बांटना चाहते हैं। पहली चीज तो ये कि जिनके पास काम करने के लिए कुछ नहीं, जिनके पास मोबिलाइज करने के लिए, जनता को कुछ देने के लिए कुछ नहीं, कोई योजना नहीं, कोई भविष्य की कोई रणनीति नहीं, जिनके पास कुछ नहीं है, वो जाति के नाम पे वोट लेते हैं। इसमें सारी पार्टियां सम्मिलित हैं। लेकिन यह फैसला तो मार्च में ही आना था, पटना हाईकोर्ट ने अभी क्यों सुनाया? पहले सुना दिए होते तो राहुल गांधी ये जो खटाखट खटाखट सरकार बनने दो, ये रिजर्वेशन खत्म कर देंगे, और एक जो प्रपंच चल रहा था कि मोदी सरकार आएगी तो आपके रिजर्वेशन को खत्म कर देगी, ये सारे कंफ्यूजन और राहुल गांधी को झूठ बोलने और गलत वादा करने से ये फैसला रोक सकता था। लेकिन अब ये फैसला सुनाया गया है। अब आप सुप्रीम कोर्ट जाइए या कहीं जाइए, मूल बात क्या है? मूल बात यह है कि कोर्ट में आप जाएंगे, कोर्ट से ये खारिज होगा। हिंदुस्तान में मुसलमानों को धर्म के आधार पे रिजर्वेशन नहीं मिल सकता। ओबीसी, दलित, इनको 50% से ज्यादा रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता। ये संविधान है, ये बाबा साहब का संविधान है, जिसको ये लोग अपनी घटिया राजनीति के चक्कर में उसको तोड़ना चाहते हैं। सवाल बस इतना ही है, अगर आपको बदलाव करना है तो नाइन्थ शेड्यूल में बदलाव करना पड़ेगा और वो पार्लियामेंट के अंदर होगा। तो जब भी कोई नेता ये कहता हो कि भाई सुप्रीम कोर्ट जाएंगे तो ये करेंगे, तो हम वो करेंगे, आगे लड़ाई लड़ेंगे, हम संघर्ष करेंगे, वो ओबीसी को छल रहा है।
जी, अब बात करते हैं नीट के बाद नेट पर गरमाई सियासत की। देश के विभिन्न शहरों में 18 जून 2024 को आयोजित यूजीसी नेट परीक्षा को शिक्षा मंत्रालय ने रद्द कर दिया। परीक्षा में गड़बड़ी की आशंका को लेकर यह फैसला लिया गया। इसके बाद सियासत गरमा गई है। कांग्रेस ने कहा है कि मोदी सरकार युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। कांग्रेस ने कल पूरे देश भर में विरोध प्रदर्शन का ऐलान किया है। तो वहीं आज राहुल गांधी ने मोदी सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी ने रूस और यूक्रेन के बीच की लड़ाई को रुकवा दिया, इजराइल और गाजा की लड़ाई भी रोक दिया था, पर हिंदुस्तान में पेपर लीक को नरेंद्र मोदी नहीं रोक रहे हैं या नहीं रोकना चाहते हैं। राहुल गांधी ने कहा कि वो ये मुद्दा संसद में भी उठाएंगे। तो वहीं इस मामले में बिहार के डिप्टी सीएम विजय सिन्हा ने बड़ा दावा किया है। सिन्हा ने कहा है कि तेजस्वी यादव के पीएस प्रीतम ने NEET Paper Leak के मास्टरमाइंड सिकंदर के लिए कमरा बुक करवाया था। सरकार भी एक्शन में आ गई है। माना जा रहा है कि मामले की प्रारंभिक जांच रिपोर्ट के बाद कई बड़े अधिकारी हटाए जा सकते हैं। इतना विवाद चल रहा है, लेकिन क्या कांग्रेस पार्टी ने इसे एक नया मुद्दा बना दिया है?
देखिए, राहुल गांधी की तो इच्छा है कि इस मुद्दे को उठाया जाए, लेकिन शायद उनके पास जानकारी नहीं पहुंची कि मामला जो है थोड़ा उलट सा गया है। उलट इस तरीके से गया है कि ये जो नीट एग्जाम में जो पेपर लीक्स हुए, वो बिहार में तेजस्वी यादव के करीबियों के द्वारा किया गया।
बहुत कहानी चल रही थी कि एक एनएचएआई के गेस्ट हाउस में, सरकारी गेस्ट हाउस में चार लोग रहे थे और किसी मंत्री जी ने उस वहां पे कमरे दिलवाए थे इन लोगों को, इन फ्रॉडस्टर्स को। अब मालूम चल रहा है कि ये मंत्री जी कोई और नहीं, ये मंत्री तो तेजस्वी यादव है। क्यों? क्योंकि बाकायदा अब इसको व्हाट्सएप कॉल और टेक्स्ट सारी चीजों से खुलासा हो चुका है, इन्वेस्टिगेशन से पता चल चुका है कि तेजस्वी यादव के जो पीएस हैं प्रीतम बाबू, उन्होंने ये कांड किया, उन्होंने ही कमरे दिलवाए। और दूसरी चीज जो वहां सिकंदर यदुवेंदु के बारे में बताया जा रहा है, जो प्राइम अक्यूज्ड है, वो लालू यादव का खासम खास है। रांची में जब लालू यादव जेल में थे और जेल से जब वहां पे इंडी गवर्नमेंट सरकार आई तो उनको शिफ्ट करके एक गेस्ट हाउस में रखा गया, तो ये सारी खातिरदारी यही सिकंदर कर रहा था, अभी सलाखों के पीछे है। तो अब आप इस मुद्दे को पार्लियामेंट में उठाएंगे तो ये तो बीजेपी वाले फिर आपको छोड़ेंगे नहीं। ये मामला एक तरफा था, अब विपक्ष को जवाब देते नहीं बनेगा। लेकिन whatever said and done, एक बात तो कहना पड़ेगा, सरकार को इमीडिएटली इस मुद्दे के ऊपर संसद के अंदर चर्चा करवानी चाहिए, चर्चा होनी भी चाहिए। और इसका एक ही बहुत सही उपाय है कि ये सारे कामों के लिए आप स्पेशल कानून बनाएं कि जो कोई भी बच्चों के भविष्य के साथ इस तरह का खिलवाड़ करता है, चाहे वो पेपर लीक करवाता हो, एग्जामिनेशन में गड़बड़ी कराता हो या कुछ भी, इसके लिए उम्र कैद या फांसी की सजा मुकर्रर कीजिए, सारी बीमारियां खत्म हो जाएगी।
जी, अब बात करते हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की, जिनकी न्यायिक हिरासत को पहले ही तीन जुलाई तक बढ़ाया गया है। केजरीवाल का जेल से निकलना बड़ा मुश्किल नजर आ रहा है, पर फिर भी केजरीवाल जमानत याचिका लगाकर बहाने बनाकर जेल से बाहर निकलने की पूरी कोशिश में जुटे हैं। पर अफसोस, केजरीवाल की सारी दलीलें कोर्ट में धरी की धरी रह जा रही है, क्योंकि ईडी के पास केजरीवाल के खिलाफ पुख्ता सबूत है। आज केजरीवाल की जमानत याचिका पर Rouse Avenue Court में लगातार दूसरे दिन सुनवाई हुई, पर कोर्ट में ईडी ने जो दलीलें दी है, जो सबूत दिखाए हैं, वो केजरीवाल के लिए बहुत बड़ा झटका है। आज सुनवाई के दौरान ईडी की ओर से पेश हुए additional solicitor general SV Raju ने कहा कि ईडी ने हवा में जांच नहीं की है, केजरीवाल के खिलाफ पुख्ता सबूत है, उन्हें बेल नहीं मिलनी चाहिए। वहीं केजरीवाल की ओर से पेश हुए वकील विक्रम चौधरी ने कहा कि केजरीवाल के खिलाफ पूरा केस सिर्फ कल्पना पर आधारित है। आज सुनवाई के दौरान क्या कुछ हुआ?
देखिए, बोलती बंद हो गई। आप जो है कहते रहे कि कल्पना के ऊपर आधारित है, उससे क्या फर्क पड़ता है? जज साहब को आप कन्विंस कर पाए?
एप्लीकेशन आपका है, आप बेल चाह रहे हो, तो बेल की पहली जो आप शर्त जो है वो क्या है? वो ये है कि आप जज साहब को, कोर्ट को ये आश्वासन दे सको कि ये जो जुर्म हुआ है उसमें मैं शामिल नहीं हूं। क्या आप ये कर पाए? नहीं कर पाए। नंबर दो, आपने कहा काल्पनिक किस लिए है? क्योंकि ये सिर्फ बयानों के ऊपर आधारित है। ईडी ने बताया कि सिर्फ बयान नहीं है, हमारे पास तस्वीर भी है, हमारे पास ट्रांजैक्शन भी है, हमारे पास मनी ट्रेल भी है, और हमारे पास ये जो गोवा में जाकर के सेवन स्टार होटल में रुका करते थे अरविंद केजरीवाल, उसके उसके पेमेंट में आपने ये सारे काले धन कैश में आपने दिया है, उसके भी हमारे पास सबूत है। हमारे पास इतनी जानकारी है, इसके भी सबूत है कि कैसे 18 बार 18 अलग अलग खेप में हवाला ऑपरेटर्स के जरिए 17 करोड़ 80 लाख रुपए गोवा भेजा गया। एक एक नाम, एक एक चीज ईडी ने खंगाला है और इसीलिए ये बहाने कर रहे हैं कभी कि भाई ये काल्पनिक है, तो कभी मेरी तबीयत खराब है, तो कभी समन्स को लेकर के सवाल उठाते हैं, कभी कहते हैं पॉलिटिकल वेंडेटा है। ये सारी चीज़ों से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। जो प्राइमा फेसी नजर आ रहा है केजरीवाल का, वही हाल होने वाला है जो हाल मनीष सिसोदिया का हुआ है।
जी, आखिरी खबर में बात पश्चिम बंगाल की, जहां मुख्यमंत्री और राज्यपाल के बीच में एक बार फिर से ठन गई है। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस ने आज कहा कि उन्हें Raj Bhavan में तैनात Kolkata Police के मौजूदा दल की वजह से अपनी सुरक्षा को खतरा होने का अंदेशा है। बोस ने हाल ही में पुलिसकर्मियों को Raj Bhavan परिसर खाली करने का आदेश दिया था, जिसके कुछ दिनों के बाद ये बयान सामने आया है। हालांकि पुलिसकर्मी अभी भी राज्यपाल भवन में तैनात है। इस पर Mamata Banerjee ने कोई भी संज्ञान नहीं लिया है। आखिर क्यों Mamata Banerjee एक्शन नहीं ले रही है जब उनकी नॉलेज में ये बात है?
भाई इस्तीफा दे दे गवर्नर साहब। गवर्नर साहब अगर ये कह रहे हैं कि बंगाल की पुलिस से हमें खतरा है, मतलब वहां तो कानून का राज है नहीं, और वाकई बहुत सारे इलाकों में कानून का राज नहीं है, तो गवर्नर आप किस लिए बने हुए हैं? आपको चिट्ठी लिखना चाहिए राष्ट्रपति जी को कि यहां पर रूल का रूल ऑफ लॉ खत्म हो गया है। आपको रिकमेंड करवाना चाहिए, आप यहां से लिख करके दें कि यहां पर राष्ट्रपति शासन लगे। आर्टिकल 356 संविधान में किस लिए है? आप रोना रोना बंद कीजिए, एक्शन का टाइम है। आप हर चीज को लेकर के ये कहने लगते हैं कि हम तो बड़े कमजोर हो गए, पुलिस आ गई, पुलिस पे भरोसा नहीं है, पुलिस पे भरोसा नहीं है तो इसका मतलब तो रूल ऑफ लॉ है नहीं।
आप संदेश खाली आपके नाक के नीचे होता है, आप कुछ नहीं करते। चुनाव होता है, चुनाव के बाद हिंसा भड़कती है, आप कुछ नहीं करते। तो आदर तो आपको जो गवर्नर बनाया गया है, जिन लोगों ने गवर्नर बनाया है केंद्र सरकार को, आप लिख करके दे कि भाई यहां पे तो रूल ऑफ लॉ नहीं है, आप लोग सोचो, आपका काम जाने। ये सिर्फ बयानबाजी करने से काम नहीं चलेगा, आपको एक्शन लेने की आवश्यकता है। आपके पास संविधान ने पर्याप्त शक्तियां दी हैं और आप जो है वहां बैठ करके राजनीति के अखाड़े में फंसे हुए हैं। तो ये तो मुझे लगता है कि अगर गवर्नर साहब खुद को सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हैं तो ये केंद्र सरकार के ऊपर ही एक बहुत बड़ा इल्जाम है कि आप एक राज्य के अंदर पूरी तरीके से रूल ऑफ लॉ कोलैप्स कर चुका है और यहां दिल्ली में बैठे सारे लोग आंख बंद करके बैठे हुए हैं।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital tv. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital tv को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।